हे गाइस, आप सभी का स्वागत है TEAMS4WIN YouTube channel पे। इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाला है Vijay Hazare Trophy का मैच जो कि Delhi वर्सेस Mumbai के बीच खेला जाने वाला है। ये वेन्यू जो इन, इनके लिए अलोकेट किया गया है वो काफ़ी आप कह सकते हैं अननोन वेन्यू है। उसके रिगार्डिंग तो स्टैट्स मेरे पास उतने ज़्यादा अवेलेबल नहीं थे, फिर भी मैंने चेक किया तो वहाँ पे जो है 2020 के कुछ मैचेस मैंने निकाल के देखे जो 50 ओवर के खेले गए हैं। वहाँ पे जो ऑब्जर्वेशन मेरी है वो भी मैं आपके सामने रखूँगा। हेड टू हेड में क्या हुआ है, पाँच साल जो लास्ट जो है पांच बार इन्होंने खेला है, वो कितना पुराना रिकॉर्ड है वो सब आप देखेंगे। और प्लेयर वाइज भी हम जो है यहाँ पे एनालिसिस करने वाले हैं, तो ज़रूर आप पूरा वीडियो देख लेना, काफ़ी हद तक आपको सारे प्लेयर्स के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। उसके बाद आप अपना स्मॉल लीग का टीम या ग्रैंड लीग का टीम जो भी है बना सकते हैं। लास्ट मैच हमने जो कवर किया तमिलनाडु वर्सेस पंजाब का, वो मैच हमारे लिए जैकपॉट रहा because उस पर तो लाइनअप आया नहीं और हमने जो एनालिसिस किया था वो ऑन स्पॉट रहा था। और मैंने यहाँ पे सनवीर सिंह के बारे में बताया था, मैंने गुरकीरत सिंह मान को as a vice captain pick किया था और कैप्टन मैंने बाबा अपराजित को पिक किया था। तो दोनों ने ही यहाँ पे बहुत एक्सीलेंट परफॉर्मेंस किया और दोनों ही ड्रीम टीम के कैप्टन या वाइस कैप्टन दोनों में से होने वाले हैं। तो ज़रूर बहुत अच्छा यहाँ पे इन्फॉर्मेशन होता है हमारे वीडियो में, तो ज़रूर जो है आपको वीडियो देखना है। और वीडियो एट the end पसंद आया और अच्छा लगा और आपने अगर लास्ट मैच में अच्छा किया हो तो ज़रूर जो वीडियो लाइक करना और कमेंट ज़रूर करके बताना। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर करना। अभी चलते हैं नोट्स पे, वहाँ पे कुछ देख लेते हैं नोट्स, उसके बाद आएंगे फिर से टीम डिस्कस करेंगे। सो, जो मैच खेला जाएगा वो जयपुरिया विद्यालय ग्राउंड यानी यूनिवर्सिटी ग्राउंड है, ये जयपुर का यहाँ पे वेन्यू होने वाला है। टेम्परेचर की बात करता हूँ, यानी जो वेदर रिपोर्ट है वो काफ़ी सही है, 29 डिग्री सेल्सियस के आसपास है, यानी हॉट सनी डे होने वाला है और ज़्यादा बारिश के चांसेस नहीं है। ओके, सो मेरे हिसाब से बिल्कुल 100 ओवर आपको होते हुए देखने को मिलेंगे। पिच की बात करते हैं तो पिच जो है वो एकदम फ्रेश विकेट है because ये पहला मैच इस वेन्यू पे खेला जाएगा और एक आप कह सकते हैं अननोन वेन्यू है, तो ज़्यादा इसके बारे में इंफॉर्मेशन भी अवेलेबल नहीं है। और यहाँ पे बिल्कुल domestic मैचेस ही खेले जाते हैं, ना कि इंटरनेशनल ये वेन्यू होने जो है, तो यहाँ पे ज़्यादा स्टैट्स उसके रिगार्डिंग आपको ज़्यादा मिलेंगे भी नहीं अगर आप सर्च भी करेंगे तो। तो बस ये अंदाज़ा मैं लगा सकता हूँ कि यहाँ पे दो जितने लास्ट पाँच छः मैचेस मैंने जो चेक किए हैं वो यहाँ पे बिहार ने यहाँ पे मैचेस खेले हैं और यहाँ पे मैचेस जो है वो मे भी जम्मू एंड कश्मीर ने खेले हैं और तमिलनाडु ने भी कुछ मैचेस खेले हैं। यहाँ पे लास्ट के छः या सात मैचेस में से दो मैच उनके थे। और तो मैंने सारे जो चेक किए वहाँ पे यही देखने को मिला, अच्छे टीम भी यहाँ पे पहला बैटिंग कर चुकी है और एक हद तक आप लो लेवल की टीम भी यहाँ पे पहला बैटिंग कर चुकी है और एवरेज हम कहेंगे, लो तो नहीं कहेंगे किसी को, सो एवरेज लेवल की एक टीम भी यहाँ पे बैटिंग कर चुकी है। सो दोनों बार जो भी टीम बैटिंग करे 230 प्लस का ही स्कोर बना है न, आ, कभी एक सौ तिरानवे शायद बना था जम्मू कश्मीर जब बैटिंग किया था पहला, तो जब मे बी एक सौ तिरानवे बना था। उसके अलावा जितनी भी मैंने यहाँ पे चेक किया सारे इनिंग में 230 प्लस का ही स्कोर बना है। तो मैं यहाँ पे मानता हूँ 230 से 270 के बीच का जो टोटल है वो यहाँ पे एक आप पार स्कोर मान के चलो, इसके बीच का ही टोटल आपको देखने को मिलेगा। और हेड टू हेड में भी आप हालत देख ही सकते हैं दोनों टीम की क्या है, तो उसके बाद आपको अंदाज़ा लग ही जाएगा कि क्या स्कोर बन सकता है और कितने विकेट्स गिर सकते हैं। ओके, सो मेरे को लगता है कि आठ विकेट में भी पर इनिंग आप काउंट करके चलो, इस मैच में आठ विकेट तक गिर सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि ऑल आउट हो जाएंगे दोनों साइड, हाँ एक साइड कोई ऑल आउट ज़रूर होगी और वो हो सकता है सेकेंड बैटिंग करने वाली टीम ही ज़्यादा मेरे को लग रहा है प्रोन टू ऑल आउट है। तो आप टॉस के बाद डिसाइड करना, और ज़्यादा टाइम वैसे नहीं रहेगा, ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास तीन से पाँच मिनट होंगे, तो उनमें ही आपको सारा जो स्ट्रैटेजी बनाना है वो बना के चलना है। तो अभी मैं बता देता हूँ क्या कुछ आप कर सकते हैं। मैच प्रीव्यू में आ, कुछ डाल दिया है और रिगार्डिंग मैच का जो प्री प्रीव्यू मतलब पहला जो व्यू है आपका वो देख लो, आ, पहला मैच से पहले तो ज़रूर देख लेना। Vijay Hazare Trophy के भी performance last year second last year के मैंने डाल दिए हैं। अभी चलते हैं सीधा स्क्वाड देख लेते हैं और प्लेइंग इलेवन की बात कर लेते हैं क्या कुछ हो सकती है। शिखर धवन ओपन करेंगे Delhi की तरफ से, पोटेंशियल ओपनर हैं और इंटरनेशनल सर्किट पर इतना नाम किया है, गब्बर है तो ज़रूर ओपन करेंगे। लेफ्ट हैंड बैट्समैन कर लेफ्ट हैंड बैटिंग करते हैं। हितेन दलाल मैं यहाँ पे प्रिडिक्ट कर रहा हूँ ये ओपन करेंगे। हो सकता है यहाँ पे इनके पास एक और ऑप्शन है उन्मुक्त चांद, जो आपको पता ही है अंडर नाइनटीन के कैप्टन रह चुके हैं और हमारे जो इंडिया ए इंडिया बी की टीम्स होते हैं वहाँ पे भी कैप्टनसी करते हैं, तो बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं, तो पोटेंशियली वो भी ओपन कर। सो, दोनों ऑप्शंस हैं, हितेन दलाल ओपन कर सकते हैं या हो सकता है यहाँ पे उन्मुक्त चांद भी ओपन करे। ओके, सो वन डाउन पे बैटिंग करेंगे ध्रुव शोरे, इनके परफॉर्मेंस मैंने डाल दिए हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ कैसे आपको रीड करना है इन सबको। लेफ्ट हैंड बैट्समैन है और ये राइट हैंड बैट्समैन है और ये right hand batsman right arm off break, तो ये सब कुछ तो आपको पता ही है कैसे साइन असाइन किया जाता है इन सबको। और ये जो स्टैट्स हैं ये इस पीरियड के हैं, यानी दो हज़ार चार से दो हज़ार इक्कीस के बीच का जो पीरियड है वहाँ पे वनडे domestic यानी ओडीडी के स्टैट्स मैंने यहाँ पे डाले हुए हैं, तो ज़रूर देख लेना। वनडे domestic के स्टैट्स हैं दो सौ अट्ठावन यहाँ पे इन्होंने inning one day domestic matches में खेली है, ना कि one day international matches. Okay, so ये जो सारे स्टैट्स हैं ये वनडे domestic के स्टैट्स हैं। आगे मैं बताऊंगा कोई और स्टैट्स भी होंगे तो वो ज़रूर यहाँ पे मैंने मेंशन किए होंगे। और ये हाईएस्ट स्कोर है, ये रन्स हैं और ये एवरेज है और ये हंड्रेड इतनी बार लगाया है और ये पचास प्लस की इनिंग इतनी बार इन्होंने खेली है। तो ऐसे करके हमने सारे स्टैट्स यहाँ से असाइन किए हैं, तो ज़रूर देख लेना, आपको समझ आ जाएगा। ध्रुव शोरे हैं वन डाउन पे और चार नंबर पे नीतीश राणा आएंगे। उसके बाद यहाँ पे अनुज रावत इनके विकेट कीपर हो सकते हैं, मैं यहाँ पे प्रिडिक्ट कर रहा हूँ अनुज रावत ही होंगे because Syed Mushtaq Ali में भी यही खेल रहे थे, सो अनुज रावत ही होंगे। हिम्मत सिंह छठे नंबर पे बैटिंग करेंगे, बहुत ही एक्सपीरियंस प्लेयर हैं, दो हज़ार पंद्रह से बीस के बीच का इनका परफॉर्मेंस देख लो, ये है इनका परफॉर्मेंस, चौवालीस प्लस का एवरेज होल्ड कर रहे हैं। ललित यादव ऑलराउंडर हैं, इनके लिए right arm off break bowling कराते हैं, राइट हैंड बैटिंग करते हैं, सात नंबर पर बैटिंग करेंगे और अट्ठारह मैचेस में अट्ठारह विकेट्स निकाले हैं इन्होंने वनडे domestic करियर में। ओके, दो हज़ार सत्रह से बीस के बीच की बात कर रहा हूँ। ओके, शिवम शर्मा पोटेंशियली मेरे को लगता है कि ये डेथ में बॉलिंग कराने वाले प्लेयर बन सकते हैं, लेकिन ऑफ ब्रेक बॉलिंग कराते हैं तो मेरे को नहीं लग रहा पिच सूट करती है तो कराएंगे, वरना यहाँ पे ज़्यादा इनके पास चांसेस नहीं है। फर्स्ट क्लास यानी जो टेस्ट मैचेस होते हैं, रणजी के मैचेस हैं, वो ये उसके रिकॉर्ड हैं ये फर्स्ट क्लास यानी जो रणजी के मैचेस हैं उसके चौदह मैच, मतलब यहाँ पे मान लो अट्ठाईस इनिंग के आसपास इन्होंने बॉलिंग कराई है, because दो बार इनकी बॉलिंग कराने की चांसेस आते हैं, तो अट्ठाईस इनिंग में इन्होंने पैंतालीस विकेट निकाले हैं, तो आप मान लो अट्ठाईस इनिंग के आसपास बॉलिंग करा के पैंतालीस विकेट निकाले हैं और अड़तालीस का स्ट्राइक रेट टेस्ट मैच में, चार दिन के मैच में, यानी बहुत बढ़िया बॉलर हैं ये। सो ये एक बॉलर आपके लिए हो सकता है ऑन स्पॉट जाए इस मैच में। कुलवंत कैजोलिया हैं और जो कि आरसीबी के लिए भी खेल चुके हैं, आपको पता ही होगा। डेथ में बॉलिंग कराएंगे ये, हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि ये डेथ में बॉलिंग कराने वाले हैं। प्रदीप सांगवान डेथ में बॉलिंग कराने वाले प्लेयर हैं और कैप्टन भी हैं इनके, तो ज़रूर ये उसका अच्छे से अच्छा फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगे। सिमरजीत सिंह डेथ में बॉलिंग कराने वाले प्लेयर, यानी चालीस से पचास के बीच में ये तीन प्लेयर हैं जो बॉलिंग कराएंगे, तो ज़रूर जो है देख लेना। ये सारे प्लेयर्स का स्टैट्स जो है वो आपके सामने है। बेंच की बात करता हूँ, मंजोत कालरा अंडर नाइनटीन के कैप्टन रह चुके हैं। फार्मा अंडर नाइनटीन हमारी जो टीम थी दो हज़ार पंद्रह सोलह में, में भी वहाँ पे ये कैप्टन रहे थे, तो ज़रूर जो है बहुत अच्छे प्लेयर हैं, आ, लेकिन ज़्यादा चांसेस नहीं मिले, ये भी बात है कि इनको ज़्यादा चांसेस नहीं मिलते हैं। और क्षितिज शर्मा, इनको भी ज़्यादा चांसेस नहीं मिले हैं। रिसेंट के जो Syed Mushtaq अली ट्रॉफी था वहाँ पे मैं भी एक या दो मैच इनको खिलाया गया था, ज़्यादा मैचेस इनको वहाँ पे भी नहीं मिले थे। उन्मुक्त चांद मैंने बता दिया, अंडर नाइनटीन और इंडिया ये बी के लिए बहुत ही ज़्यादा मैचेस खेलते हैं, तो ओपन करेंगे मेरे हिसाब से, वरना बेंच पर आपको देखने को मे भी मिल सकते हैं। जॉन्टी सिद्धू ये भी हैं इनके प्लेयर, सिद्धांत शर्मा हैं, उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे लक्ष्य थारेजा और विकेट कीपर है लक्ष्य थारेजा, तो यहाँ पे मेरे को नहीं लग रहा अनुज जो अरावत हैं उनके होते हुए यहाँ पे हो सकता है थारेजा खेले, तो लक्ष्य थारेजा में भी थोड़े दिन के लिए रेस्ट लेंगे, तो यहाँ पे अनुज रावत ही खेलेंगे। कुंवर बिदूरी और उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे कानपाल, देन उसके बाद यहाँ से शिवांक विशिष्टा, देन उसके बाद यहाँ से देखा जाए तो विश्वन पांचाल है, उसके बाद तेजस बरोका। तो ये कुछ जो है इनकी बेंच और पूरा स्क्वाड का सारा स्टैट्स मैंने डाल दिया है, तो ज़रूर देख लेना, सारे स्टैट्स अपडेटेड हैं, कोई यहाँ पे स्टैट का मैंने जो है सारा वेरीफाई करके डाला हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको इन स्टैट्स के बेसिस पे ही प्लेयर्स का सिलेक्शन रखना है। ओके, ये स्टैट्स आप ढूंढने निकलोगे तो कहीं पूरे इंटरनेट पे आपको नहीं मिलेंगे, तो ज़रूर जो है उसकी इतनी मेहनत के लिए ज़रूर जो है वीडियो को लाइक कर देना, और अगर सही लग रहा हो आपको इन्फॉर्मेशन, ज़रूर वीडियो से फ़ायदा हो रहा हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक करके जाना। Mumbai की तरफ से बात करता हूं तो स्क्वाड और पॉसिबल इलेवन बात करते हैं। पॉसिबल इलेवन में पहला तो ओपन करेंगे पृथ्वी शॉ यशस्वी जायसवाल के साथ। यशस्वी जायसवाल का जो स्टैट्स है वनडे domestic का वो मेरे को नहीं मिला, तो मैंने यहाँ पे डाला नहीं है। पृथ्वी शॉ का मेरे को मिल गया इकतालीस का एवरेज, बयालीस के आसपास का एवरेज है, काफ़ी सही है। एज अ ओपनर आप कह सकते हो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने वनडे domestic में किया है। उसके बाद वन डाउन पे सूर्य कुमार यादव, इनको कौन भूल सकता है, इनका नाम स्काई ऐसे ही नहीं कहा जाता, बिकॉज आईपीएल में तो ये बहुत ही अच्छा खेलते ज़रूर हैं, पचास ओवर के मैचेस में भी ये बहुत अच्छा करते हैं और टेस्ट मैचेस में भी बहुत अच्छा करते हैं। उसके बाद चार नंबर पर आएंगे श्रेयस अय्यर जो कैप्टन हैं, और आपको पता ही है ये क्या कर सकते हैं, तो ज़रूर बहुत ही स्लो और स्टेडी इनिंग ये खेल सकते हैं। सो आप कैप्टन या वाइस कैप्टनसी के लिए इनको आप अपना ऑप्शन बना सकते हैं, small league mini grand league के और रोटेशन में आप ज़रूर रख सकते हैं। सरफराज खान पाँच नंबर पे खेलेंगे और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहता है। वैसे देखा जाए तो domestic मैचेस में काफ़ी सही रिकॉर्ड होल्ड करते हैं सरफराज खान। छठे नंबर पे आदित्य तरे हैं, विकेट कीपिंग करेंगे और साथ ही साथ इनके नीचे बैटिंग करने वाले प्लेयर हैं, थोड़ा बहुत नीचे बैटिंग किया जा रहा है, लेकिन लास्ट सेकंड लास्ट सीजन में इन्होंने जो वनडे domestic में परफॉर्मेंस दिया है Vijay Hazare Trophy में काफ़ी अच्छा रहा है। उनहत्तर के आसपास का एवरेज इन्होंने लास्ट सीजन जो है मेंटेन किया था आठ मैचेस में, तो काफ़ी अच्छा बैटिंग करते हैं। अगर बैटिंग मिलेगी तो ज़रूर ये पचास प्लस की इनिंग भी आपको खेल के दे सकते हैं। शिवम दुबे सात नंबर पर बैटिंग करें, थोड़ा नीचे ज़रूर है, लेकिन अपने 10 ओवर पूरे बॉलिंग कराएंगे। सो इसीलिए कह रहा हूँ कैप्टनसी के लिए बहुत अच्छे ऑप्शन मेरे लिए नजर आ रहे हैं। कैप्टन या वाइस कैप्टन भी आप बना सकते हो, जो भी आपको सही लगे। शम्स मुलानी ये एक right arm off break bowler हैं और इनके प्रीमियम स्पिनर्स में से एक होने वाले हैं ये, because recent times में काफ़ी सही इन्होंने जो मुंबई के लिए विकेट्स निकाल के दिए हैं। सो मिडल ओवर्स में ये इनके ऊपर दारोमदार रहेगा कि ये विकेट्स और जो है यहाँ पे थोड़ा बहुत इकोनॉमी काफ़ी टाइट रखे। ओके, तुषार देशपांडे डेथ में बॉलिंग कराने वाले प्लेयर। सो आपने देखा ही है Syed, Syed Mushtaq Ali trophy में कितना इनकी पिटाई हुई और मुंबई की जो हालत हुई है वो इस यही एक बड़ा रीज़न था कि इनके पेसर्स नहीं चले। धवल कुलकर्णी भी उस जो Syed Mushtaq अली ट्रॉफी था वहाँ पे थोड़ा ऑफ कलर ही रहे थे। सो यही एक रीज़न है, बाकी तो ओवरऑल रिकॉर्ड में काफ़ी सही है धवल कुलकर्णी का रिकॉर्ड। और यहाँ पे लास्ट जो प्लेयर है उसमें से मेरे को लग रहा है कि आकाश पारकर खेल सकते हैं, डेथ में बॉलिंग करा रहे थे Syed Mushtaq अली ट्रॉफी में भी, तो मेरे को लगता है आकाश पारकर खेलेंगे। और या मे भी हो सकता है अगर एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स या स्पिनर अगर कोई प्रीफर करे टीम मिडल ओवर्स के लिए तो अथर्व आंको लेकर हो सकता है वो जो है यहाँ पे खेले। सो ये दो ऑप्शंस हैं, बाकी तो यहाँ पे आपके सामने सारे प्लेयर्स का बेंच पे जो प्लेयर्स बैठेंगे उन सबके ऑप्शंस भी हैं। अगर इनमें से भी कोई स्टार्ट कर देता है, because मैं ये प्रिडिक्टेड प्लेइंग इलेवन है मेरा, ऐसा नहीं कि बिल्कुल कन्फर्म है, तो प्रिडिक्टेड में से कोई भी आ सकता है, तो इन सबके प्लेयर्स जो स्टैट्स हैं वो भी आप देख लो, तो आपको जो है जो भी सिलेक्शन करना है वो उसमें बहुत ही आसानी होने वाली है। हेड टू हेड हिस्ट्री की बात करता हूँ, लास्ट पाँच मैचेस की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे चार मुंबई जीती है और एक Delhi, यानी यहाँ पे मुंबई काफ़ी आगे निकल चुकी है। हेड टू हेड की बात करते हैं, 2018 में लास्ट मैच इनका खेला गया था हेड टू हेड का। Delhi ने यहाँ पे 177 बनाया था 10 विकेट के नुकसान पे। मुंबई आराम से चेस किया, चार विकेट से इस मैच को विन किया। परफॉर्मेंस में देखो हिम्मत सिंह का 41 का परफॉर्मेंस है Delhi की तरफ से बैटिंग से यही एक स्टैंडर्ड परफॉर्मर रहे थे। बाकी बॉलिंग सेक्शन से कुलवंत कैजरोलिया और यहाँ पे ललित यादव ने भी ठीक ठाक यहाँ पे कंट्रीब्यूशन दिया था। मुंबई की तरफ से देखा जाए तो वैसे यहाँ पे आदित्य तरे ने इकहत्तर की एक इनिंग खेली, काफ़ी सही रहा और विन कराया अपनी टीम को। और यहाँ पे धवल कुलकर्णी के तीन विकेट हैं, शिवम दुबे के भी तीन विकेट हैं और तुषार देशपांडे के दो और शम्स मुलानी का एक विकेट है। ओके, और उससे पुराना जो मैच है 2014 का मैच है, एक सौ सत्तावन बनाया था, 10 विकेट इनके यहाँ पे भी गए हैं Delhi के, और यहाँ पे मुंबई ने चेस किया है और विन किया है। फिर से परफॉर्मेंस वही है, ज़्यादा प्लेयर्स के नाम नहीं है। अखिल हेरवाडकर इस बार आपको नाम देख रहा होगा। आदित्य तरे का फिर से कुछ तेईस का आसपास का इनिंग है, हेरवाडकर ने बॉलिंग भी कराई तो आठ ओवर में उनको एक विकेट मिला भी था। दो हज़ार बारह का मैच है, थर्ड मैच, मुंबई ने यहाँ पे पहला बैटिंग के दो सौ पचानवे बनाया। ये बार टोटल बड़ा बन गया because यहाँ पे मुंबई पहला बैटिंग कर रही है और Delhi चेज नहीं कर पाई, यहाँ पे भी ऑल आउट हो गए एक सौ पचपन दस विकेट पे। तो आपको यहाँ पे वीकनेस पता चल गया Delhi का, ऑल आउट हो रहे हैं, चाहे वो पहला बैटिंग करे चाहे सेकंड बैटिंग करे। लास्ट तीन बार इन्होंने जब हेड टू हेड खेला है तब ये आउट हो चुके हैं। सो ये आपको जरूर ध्यान में रख के चलना है। फोर्थ और फिफ्थ मैच में ज़्यादा आपको परफॉर्मेंस नहीं देखने को मिलेंगे because वो दो हज़ार सात और दो हज़ार चार के मैचेस हैं, बहुत पुराने हैं, तो स्टैट्स आपको वहाँ पे देखने को नहीं मिलेंगे। तो ये सब कुछ था स्टैट और एनालिसिस जो आपके मैंने सामने रख दिया, जितना मेरे पास अवेलेबल था पोटेंशियली वो सारा मैंने आपके सामने खोल के रख दिया।
इन्फॉर्मेशन, मेहनत अगर कुछ भी सही लग रही हो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब करना, बिकॉज ऐसे ही एनालिटिकल और एकदम फैक्चुअल मैचेस आपके लिए मैं लाता हूं और यहां पे कवर करता हूं, तो ज़रूर जो है उसके लिए आप सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना। डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक दिया हुआ है, वहां पर आपको फाइनल टीम दूंगा। एक तो चैनल हमारा मेन चैनल है और सेकंड मैंने जो क्रिकेट के लिए ओनली क्रिकेट करके डाला होगा उससे ध्यान से देख लेना, और वहाँ पे मैं ये अपनी स्मॉल लीग की टीम शेयर करूँगा इस मैच के लिए। लास्ट मैच के लिए मैंने नहीं किया, लेकिन बहुत सारे मैसेज मेरे को पर्सनली आए कि आपने क्यों नहीं शेयर किया, आपको करना चाहिए था, टीम डालना चाहिए था। तो मैं कल कोशिश करूँगा दोनों चैनल पर अपनी टीम अपडेट करूँ, तो ज़रूर आप ज्वाइन कर सकते हो टेलीग्राम पर, वहाँ पर फाइनल अपडेट आपको स्मॉल लीग की टीम भी मिल जाएगी और लाइनअप भी वहाँ पर मैं पोस्ट कर दूँगा। इस मैच की टीम के लिए बता रहा हूँ, तो ज़्यादा मेरी जो टीम है उसको आप जो है यहाँ पे ऐसा मत रखना कि बिल्कुल उसी के बेसिस पे आप अपना सिलेक्शन डिसाइड करना है। मैं यहाँ पे ऑप्शंस बता देता हूँ क्या कुछ आप कर सकते हो, कब कर सकते हो। पहला बैटिंग, सेकंड बैटिंग, ये आपको ज़्यादा मैटर नहीं करता, आपको पता ही है Delhi ऑल आउट होने के चांसेस मैक्स टू मैक्स आप 99% मान लो कि Delhi ऑल आउट हो सकती है। अगर यहाँ पे उनके ओपनर में से शिखर धवन ज़्यादा देर तक नहीं टिकते हैं तो ऑल आउट होने के ज़्यादा बड़े चांसेस उनके नज़र आ रहे हैं। बाकी रही बात Mumbai की, तो उनके पास इतनी बैटिंग डेप्थ है, आठ नंबर तक उनकी बैटिंग चल सकती है। Tushar Deshpande can also bat, so यहाँ पे ज़्यादा उनको दिक्कत नहीं आएगी। सो आप यहाँ पे मान के चलो कि Delhi का बैटिंग थोड़ा जो है वीक नज़र आएगा ज़रूर। ओके, सो आपको उसके तरफ थोड़ा जो है अपना माइंड बना के रखना है। आदित्य तरे मेरे लिए एक्सपीरियंस वाइज मैं विकेट कीपिंग में जा रहा हूँ, बाकी अनुज रावत अच्छे ऑप्शन है और ठीक ठाक किया है परफॉर्मेंस लास्ट ईयर भी, तो आप दोनों में से जो भी आप सही लगे आप रख सकते हो। अनुज रावत की बैटिंग आ ही जाएगी और यूजुअल सी बात है आ ही जाएगी। बाकी विकेट कीपिंग से भी कुछ पॉइंट ज़रूर ये जोड़ेंगे कैच वगैरह के। शिखर धवन को मैंने ड्रॉप किया है बिकॉज ऑफ क्रेडिट इश्यू। आप अगर चाहते हो शिखर धवन को लेना, नाइन्टी परसेंट सिलेक्शन है, अगर ये पचास प्लस की इनिंग खेल जाए तो मेरे लिए काफ़ी दिक्कत हो सकती है, लेकिन पचास से नीचे अगर आउट हो जाते हैं तो मेरे लिए एक जैकपॉट हो सकता है। बार्गेन इनके लिए मैंने जो किया है वो यहाँ पे मेरे लिए अच्छा साबित हो सकता है। बाकी तो श्रेयस अय्यर और सूर्य कुमार यादव, पृथ्वी शॉ, तीनों मैंने अच्छे प्लेयर्स को ले लिया है Mumbai इंडियंस के, सॉरी यहाँ पे Mumbai की तरफ से। आईपीएल के जोश जोश में Mumbai इंडियंस निकल जाता है। तो यहाँ पे एक फन फन फैक्ट जो है वो भी आपको बता देता हूँ। पृथ्वी शॉ खेलते Delhi के लिए हैं, जो आईपीएल होता है वहाँ पे फ्रेंचाइज इनका Delhi है, लेकिन यहाँ पे अगेंस्ट Delhi ये खेलने वाला है। सो ये एक फन फैक्ट था। और बाकी रही बात, अगर यहाँ पे पृथ्वी शॉ की जगह आप जायसवाल रखना चाहते हो, यशस्वी जायसवाल, ये भी बहुत अच्छे जो है टैलेंटेड बैट्समैन है, young talented left hand batsman है, जो राजस्थान के लिए खेल चुके हैं, राजस्थान रॉयल्स के लिए खेल चुके हैं। आपको पता ही है अंडर नाइनटीन में कितना कमाल इन्होंने किया था। रखना चाहते हो कोई दिक्कत नहीं है, मैं बताऊंगा आप जो भी आपको ऑप्शन सही लगे। दोनों ओपनर मत रखना, एक ओपनर रख सकते हो, सेफ मैं चॉइस बता रहा हूँ। हिम्मत सिंह मिडिल ऑर्डर, इनकी बैटिंग आ ही जाएगी, तो हिम्मत सिंह का भी चॉइस आपके पास ऑप्शन है, आप अगर चाहते हो वो रख सकते हो। उन्मुक्त चांद खेलते हैं तो मैं नहीं ज़्यादा प्रीफर करूंगा कि आप उन्मुक्त चांद के साथ जाओ, बिकॉज Delhi की ओपनिंग आपको पता ही है थोड़ा बहुत ऊपर नीचे रहती ज़रूर है, कोई एक ओपनर चलेगा कोई एक ओपनर नहीं चलेगा, और वो भी चलेगा तो पचास प्लस की इनिंग खेलना बहुत ही रेयरली हो सकता है। ओके, बाकी सरफराज खान को आप पिक करना मैं आगे बताऊंगा आप कैसे पिक कर सकते हैं।
उसके अलावा कोई ज़्यादा ऑप्शंस नहीं है। यहाँ पे मैंने दोनों अपने अपने टीम की तरफ से अच्छे ऑलराउंडर्स जो हैं शिवम दुबे, ललित यादव दोनों को रखा हुआ है। यहाँ पे शम्स मुलानी को मैंने छोड़ा है, थोड़ा बहुत ये दिक्कत आएगी मेरे लिए। शम्स मुलानी एक अच्छे ऑफ ब्रेक बॉलर हैं, तो ज़रूर अगर चाहते हो इनको आप अपनी टीम में ग्रैंड लीग के रोटेशन में ऐड ज़रूर कर लेना। पार्कर अगर खेलते हैं आकाश पारकर, तो मैं कहूँगा आप ट्राई ज़रूर करना, एट द कॉस्ट ऑफ जो भी आपको प्लेयर सही लगे उसके कॉस्ट पे आप ट्राई कर सकते हो। आ, लेकिन बैटिंग ज़्यादा यहाँ पे वीक मत कर लेना अपनी टीम के लिए, बैट्समैन से ही ज़्यादा कंट्रीब्यूशन इस मैच में आएगा, खास करके Mumbai की तरफ से बैट्समैन ज़्यादा सेक्रीफाइस मत करना। ओके, तो ज़्यादा हो जितना बैटिंग आप Mumbai की तरफ से ले सकते हो ले लो, बिकॉज यहाँ पे उनकी बैटिंग से ही ज़्यादा अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन आता है। बॉलिंग से इक्का दुक्का बॉलर ही उनके चलते हैं जो ज़्यादातर विकेट निकालते हैं, पाँच छः विकेट जो भी पाँच छः जो भी विकेट गिरेंगे वो सारे वही निकालेंगे, एक दो बॉलर ही निकालेंगे। और वही रही बात वहाँ पे Delhi की, तो इनके बॉलर ही ज़्यादा काम करेंगे, बैट्समैन से ज़्यादा आप एक्सपेक्टेशन मत रखना कि बहुत बड़ा इनिंग कोई खेल लेगा। हो सकता है हो, खेल ले कोई हंड्रेड प्लस की इनिंग भी खेल ले, लेकिन मैं यहाँ पे जो ऑन रिकॉर्ड है वही बता रहा हूँ कि ये अभी तक हुआ नहीं है। ओके, सो तुषार देशपांडे और धवल कुलकर्णी दोनों को मैंने रखा है, बिकॉज ये डेथ में बॉलिंग करा सकते हैं पचास चालीस से पचास के बीच में, और बीच बीच में ये बॉलिंग भी कराते रहेंगे, यानी ओपन भी करेंगे बॉलिंग की धवल कुलकर्णी, तो वहाँ पे विकेट मिलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। शिवम शर्मा मैं यहाँ पे लेके चल रहा हूँ। आपके पास यहाँ पे एक अच्छा ऑप्शन है खेजरोलिया, आप ले ले सकते हो, बिकॉज डेथ में बॉलिंग कराने वाले प्लेयर हैं, और लास्ट ईयर आपको पता ही है तीन विकेट्स इन्होंने निकाल रखे हैं लास्ट सेकंड लास्ट ईयर में दो हज़ार अठारह में, तो यहाँ पे खेजरोलिया आपके लिए एक सेफ ऑप्शन है। मैं यहाँ पे जो है थोड़ा बहुत जो है यहाँ पे शिवम शर्मा, ये शिवम शर्मा है या वो Shivam Sharma, I don't think so. Okay, so ये शिवम शर्मा है, सो यहाँ पे इनके साथ मैं जा रहा हूँ, right arm off break bowling कराएंगे, सो इनको मैं लेके चल रहा हूँ। अगर नहीं खेलते हैं तो खेजरोलिया ले सकते हो। ओके, अभी आपको बताता हूँ, प्रदीप सांगवान तो रखना ही है आपको यहाँ पे Delhi की तरफ से, ये आपको पता ही है। आपको मैं बताता हूँ यहाँ पे आप चेंज क्या कर सकते हो। आप यहाँ पे अगर अनुज रावत ले लेते हो तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन बचेगा, तो यहाँ पे आप यहाँ पे सरफराज खान जोड़ सकते हो अपनी टीम में। एक अच्छा ऑप्शन मेरे को नज़र आ रहा है। अगर चेंज करना चाहते हो ये चेंज आप कर सकते हो, मैं ज़्यादा यहाँ पे प्रीफर नहीं करूँगा। आदित्य, यहाँ पे आदित्य तेरे को मैं ले रहा हूँ, और शिवम शर्मा या खेजरोलिया दोनों में से कोई भी रखो। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी इन दोनों के बीच में स्वैप कर सकते हो, और वाइस कैप्टनसी के लिए पहला ऑप्शन मैं ये दूंगा, और वाइस कैप्टनसी के लिए मैं सेकंड ऑप्शन ये दूंगा, और वाइस कैप्टनसी के लिए मैं यहाँ पे थर्ड ऑप्शन मैं ये दूंगा। ओके, सो ये कुछ ऑप्शन है जो मैंने आपको प्रोवाइड कर दिए हैं। आपको अगर सही लगा वीडियो, इन्फॉर्मेशन सही लगी तो ज़रूर जो है यहाँ पे आप वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए सब्सक्राइब करना, और देखो टेलीग्राम पे फॉलो करना मस्ट है, तो ज़रूर टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको फाइनल अपडेटेड टीम भी मिलेगी, तो वहीं पे आपको सारे अपडेट्स रेगुलरली पोस्ट होते रहेंगे। ओके, सो इतना ही था इस वीडियो में अपडेट। पीएसएल का वीडियो भी आने वाला है, दो मैचेस हैं कल पीएसएल के, तो उसका भी वीडियो आने वाला है। सब्सक्राइब करके वेट जरूर करना, बेल आइकन दबा के, तो वहाँ पे अपडेट आपको पीएसएल का भी मिल जाएगा इसी चैनल पे। ओके, सो सारे आपको वीडियोस यहाँ पे मिलते रहेंगे रेगुलरली। सो आपका प्यार बना रहे और आपका सपोर्ट बना रहे तो सब कुछ आपके लिए ही हाजिर रहेगा। ओके, सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द अपडेट्स के साथ, ढेर सारे। तो तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और लव यू थ्री थाउजेंड।